हालो गाईज मैं हूं मैं आप देखरें से स्टेक बना फिर से एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है सो इन्फिनिक्स की तरफ से इस मंत ये दूसरा बजट स्मार्टफोन है जो इंडिया के अंदर लॉंच हुआ है जिसका नाम है इन्फिनिक्स स्मार्ट सिक्स जो की कल ही मुझे रिसी हुआ है और लगबग एक दिन हो चुगा इस डिवाइस को यूस करते हुए और अल्मोस सारी जी जो को मैंने एक्स्पिरियंस कर लिया है तो आज के इस वीडियो में इस डिवाइस का एक इनिशियल रिव तो सबसे लास्ट में एक माइक्रो यूस्बी केबल और तो अब आते है अपने में डिवाइस के उपर जहां सबसे पहले अगर वे बात कुरूज के बिल्ड और डिजाइन की फोन कम्प्लीट प्लास्टिक बिल्ड के साथ में आता है साइड फ्रेम में फ्रेम सब कुछ प् और अच्छी चीज यह है कि आउट ओप दी बॉक्स यहां पर आपको एक केस भी देखने को मिल जाता है वरना बहुत सारी इसी कंपनीज है जो इस प्राइज बेट के अंदर केस भी ऑफर नहीं करते हैं बात करेकर इन हैंड फिल की तो वह बहुत ही अच्छा है डिवाइस 190 ग्राम के उपर होगा बट आपको हाथ में पकड़ने में बिल्कुल भी हेवी फिल नहीं होगा 5000 इमेज की बैटरी होने के बावजू जो वेट मेनेजमेंट है वो बहुत ही अच्छे से किया है ग्रिफ अगरे भी आपको काफी अच्छी देखने को मिल जाती है तो अगर बात करें तो यहां पर आपको मिलते हैं वोल्यूम रॉकर बटन और पावर बटन बागी टॉप एक दम खाली है लेफट हंड की बात करें तो यहां पर आपको sim trick option देखने को मिलता है जो कि एक dedicated slot के साथ में आता है मतलब दो sim card के साथ में आप एक memory card को यहां पर यू fingerprint scanner को skip कर दिया जाता है यहां पर आपको यह feature भी देखने को मिलता है और मैंने इसको test करके भी देखा है काफी अच्छे से काम कर रहा है काफी fast है काफी accurate है अब इन सब के बाद में बात करते हैं इसके display की तो यह device 6.6 inches के 720p display के साथ में आता है जो कि एक drop notch display है बोटम बहुत ही सही देखने को मिल जाती है डिस्पले जो है काफी अच्छे color produce करता है viewing angles भी काफी अच्छे है यह 720 पे डिस्पले है 500 nits के brightness के साथ में आता है तो outdoor में even sharp sunlight में भी आप इसको यूज़ कर सकते हो डिस्पले काफी एच्छे से visible है इसके लाब वायड़न L3 का certification भी है और डिस्पले में कौन सा production यूज़ हुआ है इसका मुझे कोई आइडिया नहीं है बट फिर भी मैं आपको suggest करूँआ कि आप शुरुआत में ही device के साथ में एक अच्छा tempered glass यूज़ करें डिस्पले को लेकर एक चीज़ मुझे बहुत पसंद आई कि यहां पर आपको जो आपको Apple की करता है और देवाइड अपने फोन के अंदर इंप्रूंमेंट भी करता है साउंड क्वालिटि के लिए इस फोन के अंदर आपको सिंगल इस पीकर देखने को बिलता है जो साउंड क्वालिटी वह ओक्यों की टाइप किये लाओड भी नहीं बहुन सकते तो आप की विज़े से storage में आपको out of the box 64GB में से 52GB free space भी देखने को मिलता है ब्लॉटवेर्स के अगर मैं बात करूँ तो Infinix के default apps को छोड़ कर ब्लॉटवेर्स काफी कम देखने को मिलते हैं और जितने भी देखने को मिलते हैं आप उन्हें easily uninstall भी कर सकते हैं अब जैसा कि मैंने बोला ही जो डिवाइस से Android 11 के गोव एडिशन के उपर आता है अब गोव एडिशन को इसलिए यहां पर यूज़ किया था कि इस डिवाइस की जो ऑवरॉल परफॉमेंस है उसको थोड़ा से इन्स किया जा सकी अब परफॉमेंस के लिए इस फोन के साथ मे मैं यूज़ कर लोगे तो यह सारी जिज़ आप इस फोन के साथ में कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं होगी हलकी फुलकी मल्टितास्किंग भी आप यहां पर कर सकते हो एप ओपनिंग से लेकर एप क्लोजिंग हो गया एवन जो रैम मैंनेजमेंट है वह भी यहां पर काफी पर्फॉर्मस को यहां पर थोड़ा सा इन्हेंस करने के लिए वर्चुल रैम का सपोर्ट भी देखने को मिलता है जहांसा आप स्टूरेज को अप्टू टू जी भी तक एजर रैम यूज कर पाएंगे बट इसका मतलब यह निए कि आप इस फोन के अदर हेवी गेम्स को खेल गेमिंग के लिए तो बिलकुल नहीं खरे देगा बेसिक गेमिंग आप कर लो आराम से चिपसेट करवा देगा कोई दिक्कत नहीं है वीडियो माँखे बढ़ते हैं और बात करने इस की बैटरी पर्फॉर्मेंस के बारे में तो यह दिवाइस 5000 वाट की बैटरी के साथमें एक से देड़ दिन का बैटरी बेकप यह डिवाइस आराम से निकाल लेगा बिना किसी इशू के अब अगर नेटवर्क रिक्षप्शन की बात कुरूँ तो यह डिवाइस 4G डिवाइस है को सपोर्ट करता है वह वाइफाई का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है इसके लाव ब्लुटूथ 5.0 का सपोर्ट है तो कनेक्टविटी की जो सारे बेसिक फीचर है वह आपको देखने को मिल जाते हैं अगर कॉलिंग की बात करूँती इस फोन के अंदर आपको सिंगल माइक क सपोर्ट देखने को मिलता है बट कॉलिंग के टाइम जितना मैं इसको यूज करके देखा है कॉल क्वालिटी आपको काफी डिसंट देखने को मिल जाती है बागी अगर आप कॉल रिकोडिंग करना चाते हो तो इस फोन के साथ में आप नहीं कर पाओगे क्योंकि यहां पर तो रैम और स्टोरेज इससी टाइप के देखने को मिलते हैं स्टोरेज को आप एक्सपेंड भी कर सकते हैं क्योंकि यहां पर आपको जो है डेडिकेटेद माइग्रोजडी कार्ड का सपोर्ट भी देखने को मिलता है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सी एक depth sensor है तो अगर मैं बात करूँ camera performance की तो personally अगर मैं मेरी बात करूँ तो इस phone की जो camera performance है उससे मैं काफी जादा impress हूँ खासकर इस price budget के अंदर details अच्छे होते हैं skin tones को भी काफी अच्छे से manage कर लेता है camera में focusing को लेगर भी ऐसा कुछ issue मैंने notice नहीं किया यह जो rare camera है यहां से आप portrait photos भी ले सकते हैं और जब मैंने इसको test करके देखा तो काफी अच्छे results आपको देखने को मिल जाते हैं बागी selfie के अगर मैं बात करू तो 5 Megapixel का selfie camera आपको देखने को मिलता है जो 5 Megapixel के recording काफी अच्छा perform करता है फोटोस के अंदर details भी काफी सही होते है skin tones बगरे हो या फिर color control काफी अच्छे से optimize किया गया है और front में आपको portrait mode option भी दिया गया है जो कि actual के अंदर software based काम करता है बट उसके बावजूद काफी अच्छे से काम कर रहा है जितने भी photo मैंने capture किये है edge detection काफी अच्छे से कर लेता है तो एक चीज तो है कि outdoor के अंदर जो camera है वो काफी अच्छा perform करता है इवन indoor के अंदर भी मैंने कुछ shots capture किये थे तो अगर lighting condition अच्छी होती है तो काफी decent quality के photos आप इस camera के थूरू निकाल अगर बात करें dynamic range की तो rare camera की तरह front camera में भी जो dynamic range exposure उसको लेकर थोड़ा सा इंफिनिक्स को काम करने की ज़ुरत है front to rare camera दोनों के अंदर आपको night mode का option देखने को नहीं मिलता बट रेयर साइड में आपको dual LED flash देखने को मिलता है और front में आपको single LED flash देखने को मिलता है जो क इन सब के बाद में guys final verdict की बात कर लेते के 7000 के price segment में phone कैसा है आपको लेना चाया फिर नहीं लेना चाया तो guys देखो personally जितना मैंने इस device को अभी तक test किया है मुझे device काफी ज्यादा पसंद आया especially price segment में आपको काफी अच्छे feature ये smartphone offer करता है अगर मैं design की बात करूँ तो ए आपको यहां पर decent type का देखने को मिलता है जो कि okay okay आपको performance offer कर देगा बागी कुछ ऐसे feature भी है जो आपको इस price budget में बाकी phones में देखने को नहीं मिलते है यहां पर आपको 64GB storage देखने को मिलता है इसके लाबा fingerprint scanner का option है वो भी आपको देखने को मिल रहा है और अगर मैं camera's की बात करूं तो price segment को देखते हुए यहां पर आपको काफी अच्छे camera जिस phone के साथ में देखने को मिलते हैं तो अवरोली जो smartphone एक complete package है आप definitely इस smartphone के साथ में जा सकते हो यह phone आज official इंडिया में launch हो चुगा है जो price pointer वो है 7,499 रुपे जहां से आप इसका 2GB 64GB वेरेंट पर् लेते हैं तो यह जो ट्रुक के earbuds हैं इनका में मैं आप पर giveaway कर दूँगा आप मेंसे कोई एक इने जी सकता है लास्ट ताम मैंने noise birds प्राइमा का जो giveaway वो किया था अगर आप इस प्राइब्ट के अंदर कोई स्मार्ट फोन लेकल आप लोगों के लिए काफी यूसफुल हो अगर आप इस फोन को लेने में इंट्रेस्ट है या फिस प्राइस बैट के अंदर को विडियो को लाइक कर देना और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइ करके बैल आइकनों को भी प्रेस कर देना मेरे इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत देने बाद आई स्यू गाई जिंदी नेक्स वीडियो